दोस्तों, यदि आप चाहते हैं जब भी कोई भी फ़ोन करे तो कॉलर स्क्रीन पे जो कॉलिंग स्क्रीन जो यहाँ पे कॉल आए उसका पूरा फुल फोटो यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे, यानी कि कॉलर स्क्रीन पे खुद का फोटो या फिर किसी का भी फोटो पूरा फुल स्क्रीन पे कैसे लगाएं। यानी कि जब भी कोई कॉल करता है तो आप देखते हैं बैकग्राउंड में ब्लैक स्क्रीन होती है या तो वाइट, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पूरे बैकग्राउंड पे अपना फोटो या खुद का फोटो, वाइफ का फोटो या फिर उसका फोटो, पर्सन का फोटो कैसे, मतलब जब भी कोई कॉल करे फुल फोटो कैसे दिखाई दे। वीडियो में आप बने रहेगा, मैं आपको इसी विषय में बात करने वाला हूं। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा के ऑल प्रेस करें। यहाँ से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है कि आपका कौन सा फ़ोन है। तो दोस्तों, इस काम के लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी। बिना एप्लीकेशन डाउनलोड किए आप ये काम नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर में जाना है और यहाँ पे एक वेबसाइट के नाम के जरिए आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे आपको टेक्नोराशि कॉल स्क्रीन आपको यहाँ पे गूगल में सर्च करना है। टेक्नोराशि कॉल स्क्रीन जब आप गूगल में सर्च करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा कॉल स्क्रीन पे अपना खुद का फोटो कैसे लगाएं। तो आपको इस लिंक पे क्लिक करके एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है, सारे परमिशन को अलाउ कर देना है। इस तरीके से एप्लीकेशन ये ओपन हो जाएगी। एप्लीकेशन को ओपन होने के बाद इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे, इसको मैं बैक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी और यहाँ पे एक सेटिंग का आइकन मिलेगा। आपको सेटिंग वाले आइकन में जाना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से सिंपल से यहाँ पे एक ऐड आएगा, ऐड को कट कर देना है। यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे आपको कॉलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखिए इस तरीके से एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डिफॉल्ट वीडियो फोटो मिल जाएगा, जिसे आप डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं कॉलर स्क्रीन के बैकग्राउंड में। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि अपने खुद मनपसंद का, तो आप यहाँ पे पिक इमेज पे क्लिक करके पिक इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप गैलरी में चले जाएंगे। अपने गैलरी से कोई भी पिक सेलेक्ट करके आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर ऐड आएगा तो ऐड को कट कर देना है। उसके बाद अगर आप बैक जाते हैं तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कॉलर स्क्रीन के बैकग्राउंड में फोटो ये लग चुकी है। यहाँ पे नाम, नंबर है और यहाँ से कॉल कट कर, कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। पूरा यहाँ पे इस तरीके से कॉल आएगा जब भी किसी का, तो इस तरीके से फोटो, नंबर, नाम और इस तरीके से रिसीव और एक्सेप्ट डिक्लाइन का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए आप यहाँ पर देखिए टेक्नोराशि कॉल स्क्रीन सर्च करिए और इस लिंक पर क्लिक करके एप्लीकेशन को ईजिली इंस्टॉल कर ले सकते हैं। धन्यवाद।